हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में नागराज की जर्मनी सीरीज की दूसरी कॉमिक्स NEW WORLD ORDER का दूसरा भाग। सर, ये तो कोई निर्माणाधीन मीनार है, इसे कहीं देखा है मैंने, लेकिन कहाँ? पेट्रो की दी हुई पेंटिंग में यही मीनार चित्रित थी, बेबीलोन का टावर ऑफ बेबल। निर्माणाधीन होने के बावजूद विश्व की सबसे ऊंची इमारत दुबई की बुर्ज खलीफा से कई सौ गुना ऊंची। लेकिन यह मीनार यहां कैसे आई? अभी कुछ समय पहले तो यहां सिर्फ कुछ फीट ऊंचा कोई टावर था। इस मीनार का निर्माण रुकवा दें महान निमरोद। इस मीनार का निर्माण परमपिता की सत्ता को चुनौती देने के समान होगा, जो मानवों के नाश का कारण बनेगा। कायरों की भांति बातें मत करो पादरी। ईश्वर मानवों द्वारा बनाया गया एक मिथक मात्र है। मानवों का यदि कोई विधाता है तो वह सब मानव है। यदि आकाश के पार कोई स्वर्ग है तो उस पर अधिकार सिर्फ मानवों का होना चाहिए, और इसी हेतु हम बेबीलोन की धरती से स्वर्ग तक जाने वाली बेबल की मीनार का निर्माण करवा रहे हैं, जहां पर शासन केवल शासन केवल हम क- आ, ओह, आकाश से गिरी बिजली ने निमरोद को जलाकर भस्म कर दिया। मानवों को उनकी उद्दंडता का दंड देने के लिए स्वयं परमपिता के नेत्रों से क्रोध बनकर कौंधी है यह बिजली। आकाश से गिरी बिजली ने बेबल की मीनार को भी धूल में मिला दिया। परमपिता के अस्तित्व और उनकी सत्ता को नकार कर मानवों ने जो पाप किया उसी का फल है ये। हे परमपिता परमात्मा, संतान यदि गलत करे तो उसे दंड देना पिता का धर्म है, लेकिन ये किस प्रकार का दंड है परमपिता? दंड स्वरूप सभी की भाषा में अंतर उत्पन्न कर आपने जो दंड मानवों को दिया, वही दंड अब आपकी सबसे अनमोल रचना मानवों के अस्तित्व तक को समाप्त करता जा रहा है। भिन्न भाषाओं ने विभिन्न धर्म एवं जातियों को जन्म दिया और विभिन्न धर्म एवं जातियों ने विभिन्न देशों को। आज आपकी एक संतान धर्म, जाति एवं देश के नाम पर दूसरी संतान के लहू की प्यासी हो एक दूसरे का अस्तित्व समाप्त करने पर आमादा है। अपना यह भाग्य मानव जाति ने स्वयं ही चुना है। हमने यह संसार मानव जाति को धरोहर के रूप में सौंपा था, लेकिन उसने बंटवारा कर देश बना लिए, हमें भी बांट दिया। किसी ने ईश्वर कहा तो किसी ने अल्लाह, किसी ने वाहे गुरु, लेकिन अब वे स्वयं को और अपने धर्म को सर्वोपरि सिद्ध करने के लिए एक दूसरे से ही लड़ रहे हैं। और इस युद्ध में पराजय मानवता और विजय जातिवाद की ही होगी। यही जातिवाद मानव जाति के विनाश का कारण बनेगा। परंतु संतान को दंड देने के साथ ही पिता का दायित्व भी है कि उसे अपनी भूल सुधारने का एक अवसर प्रदान करे। अवश्य मिलेगा, परंतु उसके लिए मानव जाति को धर्म, जाति व समाज के भेदभाव मिटाने होंगे। भगवान के अलग अलग रूप मानने की जगह एक ही परमपिता के सत्य को स्वीकार करना होगा। परंतु मानव अपनी जातिवादी परिदृष्टि को परिवर्तित कैसे करेगा? तुम्हारी सहायता से तुम बनोगे मानव जाति के मार्गदर्शक। मैं?
जब समस्त मानव जाति अपने सृजनकर्ता के अस्तित्व को चुनौती दे रही थी, तब तुम ही एकमात्र ऐसे मानव थे जिसके मन में परम पिता पर विश्वास और मानव बंधुओं बांधवों के कृत्य के प्रति गिलानी थी। हम तुम्हें अपनी दिव्य दृष्टि एवं वाणी देंगे, जिसके बल पर तुम मानवों का मार्गदर्शन करोगे। हम अपनी दिव्य ऊर्जा का एक अंश तुम्हें प्रदान करते हैं, जो तुम्हें साधारण मनुष्य देवदूत बना देगा। मतलब लेथफेंदे परमपिता द्वारा निर्धारित देवदूत है? देवदूत नहीं। परमपिता द्वारा दिए गए दायित्व को मार्गदर्शक बनकर निभाने वाला एक रूप मात्र हूँ मैं। मुझ जैसे कई मार्गदर्शक विभिन्न देशों में विविध रूपों में परमपिता के आदेश क्रियान्वित कर रहे हैं। मार्गदर्शक सदियों से परमपिता की दिव्य वाणी की सहायता से मानव जाति को आने वाली विपत्तियों से आगाह करते आए हैं। बेबल की मीनार का निर्माण करने वाले मानवों की एक तिहाई आबादी परमपिता की क्रोधाग्नि में जलकर खाक हो गई। बची आबादी ने सात महाद्वीपों पर विभिन्न सभ्यताओं का विकास और विस्तार किया, जहाँ उन्होंने तीसरी सहस्त्राब्दी के ग्यारहवें वर्ष तक आतंकवाद का दंश विभिन्न रूपों में सहा है। रोमन शासकों से लेकर फांसीवादी, फांसीवाद व नाजीवाद तक या फिर आज के मौजूदा आतंकवाद के रूप में। तीसरी सहस्त्राब्दी का आने वाला बारहवां साल यानी सन 2012 मानवों के कर्म के रूप में सृष्टि के भाग्य का दिशा निर्धारण करेगा। मतलब विधि का विधान जो परमपिता ने देववाणी के रूप में मार्गदर्शक को सौंपा था, उसके अनुसार तृतीय सहस्त्राब्दी के बारहवें वर्ष में परमपिता की मानवों को दी गई दंड अवधि समाप्त होगी और भविष्य के दिशा निर्धारण हेतु दो पूर्णता विपरीत योग बनेंगे। क्या है ये दो विपरीत योग? सन 2012 में या तो संपूर्ण मानव जाति एक बार पुनः एकजुट हो जाएगी या फिर आतंकवाद के रूप में तृतीय विश्व युद्ध की नींव रखेगी। यानी भाग्य रूपी तराजू के एक पलड़े में विश्व शांति और दूसरे में विश्व युद्ध। और विधाता ने यह तराजू तुम्हें सौंपी है नागराज। तुम उस आदर्श युग के सूत्रधार हो जिसमें जातीय व धर्म प्रधान हिंसा के लिए कोई स्थान नहीं है। सिर्फ़ तुम ही ऑर्डर स्क्रॉल द्वारा परम पिता के आदेश को क्रियान्वित कर सकते हो। ऑर्डर स्क्रॉल क्या है? परम पिता की तहरीर जिस पर विश्व शांति योग काल अवधि संकेत अंकित है, जिसे सिर्फ़ एक सच्चा मसीहा ही खोल सकता है। मैं कोई मसीहा नहीं हूँ। पाप का नाश कर सत्य की रक्षा करने वाला ही मसीहा कहलाता है नागराज। हर युग में मानवों को पाप से बचाने और सत्य की स्थापना करने के लिए मसीहा जन्म लेते हैं। तुम इस युग के मसीहा हो नागराज। मानव जाति के विभाजन पर दो विशिष्ट संगठनों का संगठनों का उदय हुआ उदय हुआ। एक संगठन था मानव जाति को पुनः एकजुट करने की लालसा रखने वाला NEW WORLD ORDER. दूसरे संगठन ने जन्म दिया आतंकवाद को। यह था ऑर्डर ऑफ़ बेबल। दोनों संगठन गुप्त रूप से सदियों से एक दूसरे के विरुद्ध लड़ते आए हैं। मकसद सिर्फ़ एक है, ऑर्डर स्क्रॉल। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान NEW WORLD ORDER के समर्थकों ने जर्मनी के किसी प्रार्थना स्थल में ऑर्डर स्क्रॉल छुपाया था। युद्ध के दौरान वो ऑर्डर स्क्रॉल कहाँ गुम हो गया, ये अब कोई नहीं जानता। तो मैं वो ऑर्डर स्क्रॉल तलाशना होगा नागराज।
तो order of Babel group Berlin की ऐतिहासिक धरोहर और पौराणिक स्तरों पर ऑर्डर स्क्रॉल की तलाश कर रहा था। लेकिन उन्हें इस बात का डर था कि मैं NEW WORLD ORDER ग्रुप के साथ मिलकर ऑर्डर स्क्रॉल तक पहुँच, पहुँचा तो उनका सारा प्लान खटाई में पड़ जाएगा और इसलिए वे लोग नहीं चाहते कि मैं जर्मनी में रहूँ। पर बात घूम फिर कर वहीं आकर रुकती है कि यदि ऑर्डर ऑफ़ बबेल को मेरे जर्मनी में रहने से नुकसान होता है तो उसने वो वीडियो फुटेज जारी कर मुझे यहाँ बुलाया ही क्यों? कुछ ऐसा है जो सामने होते हुए भी आँखों से ओझल है। इस गुत्थी को सुलझाना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि ऑर्डर स्क्रॉल की तलाश करना। मुझसे संपर्क करने वाले, सॉरी, ओह, फिर वही संकेत, लेकिन इस बार संकेत दृश्यों के रूप में है। कोई मुझे अपनी स्थिति बताना चाह रहा है, लेकिन फ़िलहाल मेरा ऑर्डर स्क्रॉल की तलाश में जाना ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे मुझसे संपर्क करने वाले मुसीबत ज़्यादा शख्स को मुसीबत से निकालने का इंतज़ाम भी मुझे करना होगा और साथ ही साथ उस शख्स उस शख्स को खोजना होगा जो ऑर्डर स्क्रॉल तक पहुँचने में मेरी मदद कर सकता है। क्या तुम सच कह रहे हो? हाँ गार्जियन, नागराज मर चुका है। मैंने खुद नागराज को ब्लैक बर्ड से नीचे फेंका था। हम कई सौ फीट ऊंचाई पर उड़ रहे थे। इतनी ऊंचाई से गिरकर उसका बच पाना असंभव है। अगर ये सच है तो हमारी सबसे बड़ी मुसीबत दूर हो गई है। अब हम अपना पूरा ध्यान ऑर्डर स्क्रॉल और एनडब्ल्यूओ पर लगा सकते हैं। ऑर्डर स्क्रॉल की खोज में नागराज एनडब्ल्यूओ की एकमात्र उम्मीद थी जो कि अब खत्म हो चुकी है। लेकिन हम खुश अब भी नहीं हो सकते, क्योंकि अपने वज़ीर की मात से तिलमिलाया एनडब्ल्यूओ ऑर्डर स्क्रॉल की खोज में अपनी पूरी ताकत झोंक देगा। मारियन किर्च के बाद अब सिर्फ़ बर्लिनर डोम और निकोलाई किर्च ही दो संभावित स्थान है जहाँ ऑर्डर स्क्रॉल हो सकता है। हमें एनडब्ल्यूओ से पहले ऑर्डर स्क्रॉल तक पहुँचना होगा। हम दो दलों में विभक्त होकर दोनों स्थानों पर ऑर्डर स्क्रॉल की तलाश में जाना होगा। जिस भी दल को ऑर्डर स्क्रॉल पहले मिल जाएगा, वह दूसरे दल को इन्फॉर्म करेगा। ओह my God, in satellite images को तो देखो। हाइड्रा हेडक्वार्टर्स युद्ध का मैदान बना हुआ है। मैं इन लोगों को ज़्यादा देर तक नहीं रोक पाऊँगा। देर सवेरे ये लोग पाषाण चूल्हों की इस दीवार को तोड़ ही देंगे। कोई नागराज से संपर्क क्यों नहीं कर रहा? नागराज से संपर्क स्थापित होते ही टूट जाता है। कोई शक्ति सर्प संकेतों में व्यवधान उत्पन्न कर रही है। यह ज़रूर उसी का काम होगा। वह शुरू से ही नागराज को हमसे दूर रखने की कोशिश कर रहा है। चंद प्यादों को पीट कर लॉर्ड मॉर्बियस को मात देने का ख्वाब देखने चले थे कीड़ों पर। कुछ ख्वाब देखने भी कितने नुकसानदायक हो सकते हैं। इस बात की मिसाल तुम बन, तुम लोग बनोगे। खत्म कर दो सभी को। अब नागराज यहाँ आ भी गया तो यहाँ उसे हमारी लाशें ही देखने को मिलेंगी। गलत। नागराज तुम लोगों को जब भी देखेगा, जीवित अवस्था में ही देखेगा, क्योंकि तुम लोगों की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी नागराज ने हमें सौंपी है और नागराज द्वारा दी गई ज़िम्मेदारी हम अपनी जान पर खेल कर भी पूरी करते हैं। सर्व संकेतों के अनुसार पेट्रो को यही होना चाहिए। Holocaust Holocaust memorial museum Berlin. Pedro जैसे टूरिस्ट गाइड का यहाँ आना आम बात है, लेकिन यह जगह पर्यटकों के लिए बंद, पर्यटकों के लिए बंद हो चुकी है। मतलब पेड्रो यहाँ से निकल चुका होगा। अब कहाँ ढूंढूं उसे?
अगर वह यहाँ है भी तो इतनी बड़ी जगह में उसे ढूंढना भूसे के ढेर में सुई ढूँढने के समान होगा। मुझे अपने जासूस सर्प से पुनः संपर्क स्थापित करना होगा। बचाओ! कोई बचाओ मुझे! कोई बचाओ मुझे इस सांप से मुझे कि मुझे काट लेगा। नागराज, मुझे मुझे इस सांप से बचाओ। पेट्रो पेट्रो तो यहीं पर था। घबराओ नहीं, मेरा सैनिक सर्प है। यह तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये ये तुम्हारा सांप है नागराज। कल के डिनर के लिए पैसे वसूलने के लिए तुमने अपना सांप मेरे पीछे लगा रखा है। ये अच्छी बात नहीं है नागराज। खूंखार से खूंखार लड़ाके से लड़ सकता हूँ मैं, लेकिन पेट्रो की पकाऊ बातों को नहीं झेल सकता। लेकिन ऑर्डर स्क्रॉल की खोज में पेट्रो मेरी मदद कर सकता है, इसलिए मुझे इसे बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है पेट्रो, लेकिन तुम्हारा कोई पता ठिकाना मेरे पास नहीं था। इसलिए तुम्हें खोजने के लिए मुझे अपने जासूस सर्पों का सहारा लेना पड़ा। इस खोजबीन में अगर तुम्हारे सांप की नीयत खराब हो जाती तो तुम्हारी खोज तो पूरी नहीं होती, लेकिन मेरी बीन ज़रूर बच जाती। मेरे पास तुम्हारी बकवास सुनने का वक्त नहीं है पेट्रो। मेरा इस वक्त नहीं, क्रोध नहीं, मुझे धैर्य से काम लेना होगा। देखो पेट्रो, मुझे एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण चीज़ को खोजने में तुम्हारी मदद चाहिए। मैं बस इतना जानना चाहता हूँ कि हिटलर की बनाई हुई जो पेंटिंग तुमने मुझे दी थी, वैसी या उससे संबंधित कोई और पेंटिंग या कोई और चीज़ तुम्हारे पास है या नहीं? हाँ है, पर वो मैं तुम्हें क्यों दूँ? कल के खाने के बिल के रूप में अपनी एक बेशकीमती पेंटिंग तो मैं तुम्हें दे ही चुका हूँ। मेरी उन पेंटिंग्स को देखना बहुत ज़रूरी है पेट्रो। तुम जिस पसंदीदा रेस्टोरेंट में खाना खिलाने को कहोगे मैं तैयार हूँ। ना, कल के खाने से ही पेट अभी तक भरा है मेरा। तो कुछ और? मैं तुम्हें पेंटिंग देखने ही नहीं, रखने के लिए भी दे सकता हूँ। बस तुम्हें मेरे कुछ सवालों के जवाब देने होंगे। फिर से बेतुकी पहेलियाँ, हे बाबा, गोरखनाथ, ये कहाँ फंस गया मैं? शेर के जबड़े में मुँह दे ही दिया है तो उसके दांतों से, दांतों के पैनेपन से क्या डरना? ठीक है बैटरो पूछो। ये हुई ना मर्दों वाली बात। तो बताओ, किसी सिक्के के कितने पहलू होते हैं? हर सिक्के के तीन पहलू होते हैं पेट्रो। हाँ पहले ही सवाल का जवाब गलत। सिक्के के तो हमेशा दो ही पहलू होते हैं, एक चित और एक पट। मेरा जवाब सही है या गलत, यह भी पता चलेगा पेट्रो। देखो पेट्रो, यह है सिक्के का तीसरा और छिपा हुआ पहलू, जो सामने नहीं आता लेकिन बाकी दोनों पहलुओं में संतुलन बनाए रखता है। किसी भी वस्तु और आईने में बनने वाले उसके प्रतिबिंब में क्या अंतर होता है? आईना वस्तु की। वाह, सही जवाब। अब दूसरा सवाल, किसी भी वस्तु और आईने में बनने वाले उसके प्रतिबिंब में क्या अंतर होता है? आईना वस्तु की विपरीत स्थिति स्थिति प्रतिबिंबित करता है, प्रतिबिंबित करता है। गलत। आईने में बने तुम्हारे प्रतिबिंब में मुझे तो कोई अंतर नहीं नज़र आता। दिखाता हूँ। यहाँ मैं अपना दाहिना हाथ उठा रहा हूँ, लेकिन आईना मेरा बायां हाथ हिलता हुआ दिखा रहा है, यानी मेरी वास्तविक स्थिति को बिल, के बिल्कुल विपरीत।
वाह, ये भी सही जवाब। अब तीसरा और अंतिम सवाल। अगर इसका सही जवाब देने में सफल हुए तो तुम जो चाहते हो वो तुम्हें मिल जाएगा। जीवन और मृत्यु दोनों में से सही मायने में नवोत्थान कौन करता है? मृत्यु। यह जवाब तो पक्का गलत है। मृत्यु तो अंत करती है, जीवन शुरुआत करता है। जीवन तो एक चक्र है पेट्रो, जो तब तक आरंभ नहीं हो सकता जब तक मृत्यु नहीं आती। इसलिए नवोत्थान कारक मृत्यु है ये जीवन नहीं। सत्य वचन, बिल्कुल सही कहा तुमने। मैंने तुम्हें भ्रमित करने की कोशिश की, लेकिन तुम अपने जवाबों पर अड़े रहे, जो कि सही थे। वादे के अनुसार ये पेंटिंग कार्ड्स तुम्हारे हुए। सारी पेंटिंग्स चर्च और गिरजाघरों की है। इनमें सेंट मैरी चर्च और हार्ट ऑफ़ बर्लिन की पेंटिंग भी है, जिन पर ऑर्डर ऑफ़ बेबल हमला कर चुका है। इन स्थानों से जुड़ी किसी बा, किसी खास बात की जानकारी मुझे पेट्रो दे सकता है। इनका वास्तविक मूल्य भी मैं तुम्हें देने को तैयार हूँ पेट्रो। पेट्रो मुझे इन पेंटिंग्स को देखने में मुश्किल से तीस सेकंड लगे होंगे। इतनी देर में कहाँ गायब हो गया वह? और उसका सिक्का और आईना भी मेरे पास ही रह गया? या पेट्रो भी कम रहस्यमय ही नहीं है? हाइड्रा ग्रुप हेडक्वार्टर्स यह लड़ाई तो अनुमान से पहले ही खत्म हो गई। यह लड़ाई और भी पहले खत्म हो जाती अगर नागराज के साथ ही हमारी मदद को नहीं आते। लेकिन उस स्थिति में बैरोनस और जनरल स्ट्रैंगलर हमारी राशों पर जीत का जश्न मना रहे होते। फ़िलहाल जनरल स्ट्रैंगलर और बैरोनस अपने पालतू की मदद से भागने में सफल हो गए। आप सभी का धन्यवाद नाग मित्रों। मित्र कहकर संबोधित कर रहे हो, धन्यवाद कहकर मित्र का अपमान भी कर रहे हो। लेकिन यह सारा माजरा क्या था? कौन थे ये लोग? और तुम लोगों से इनके इस भीषण युद्ध का कारण? मित्रता बढ़ाने और आर करने का भरपूर समय मिलेगा तुम लोगों को। पर यहाँ नहीं जी I W की कस्टडी में। तुम्हें पूरा यकीन है कि वह चीज़ तुम्हें इन्हीं दो जगहों में से किसी एक पर मिल सकती है? हाँ। यह तुमने इतने विश्वास से, यह तुम इतने विश्वास से कैसे कह सकते हो नागराज? उसकी एक वजह है। इन पेंटिंग्स में क्या समानता नज़र आ रही है तुम्हें? सारी किसी ना किसी चर्च या किसी गिरजाघर की है। इसके अलावा एक और समानता है, यह निशान। इन पेंटिंग्स को गौर से देखने पर यह निशान दिखाई देता है जो जर्मनी में सिर्फ़ कुछ ही चर्च और गिरजाघरों पर है। और उन स्थानों में से सिर्फ़ बर्लिन में ऐसा निशान चार इमारतों पर है। Heart of Berlin, Marien Marienkirche, Berliner Dom और निकोलाई किर्च, जिनमें से दो पर ऑर्डर स्क्रॉल की खोज में ऑर्डर ऑफ़ बेबल ग्रुप द्वारा हमला किया जा चुका है। तो लेथफेंदे द्वारा बताया गया ऑर्डर स्क्रॉल तुम्हें बाकी बची दोनों में से किसी एक जगह पर मिल, मिल सकता है। संभव है क्योंकि ऑर्डर ऑफ़ बेबल ग्रुप भी इसी निशान को आधार बनाकर ऑर्डर स्क्रॉल की खोज कर रहा है। एक वजह और भी है जो मैं इस निशान को आधार बना रहा हूँ वह यह है कि ठीक ऐसा ही निशान तुम्हारी कलाई पर भी अंकित है। यह तो मेरा बर्थ मार्क है।
क्या यह मात्र एक संयोग है कि ऑर्डर ऑफ़ बेबल इस निशानी वाली इमारतों में ऑर्डर स्क्रॉल की खोज कर रहा है और नियो नाजीज भी तुम्हारे पीछे इसी निशान की वजह से पड़े हैं? कहीं तुम मुझसे कुछ छिपा तो नहीं रही लोला? मैं नहीं जानती कि नियो नाजीज मेरे पीछे क्यों पड़े हैं। सम्मोहन की स्थिति में ये झूठ नहीं बोल सकती। तो तुम्हारा अगला कदम क्या होगा? ऑर्डर स्क्रॉल की खोज मुझे दोनों संभावित इमारतों में से एक इमारत से करनी होगी, लेकिन मैं इन दोनों में से किसी के बारे में कुछ भी नहीं जानता। मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। यह तो मुझे कहाँ ले आई लोला? यह बर्लिन का मशहूर म्यूज़ियम थाईलैंड है। स्प्री नदी के मध्य में बसे इस द्वीप पर पाँच महत्वपूर्ण म्यूजियम्स की वजह से इसे म्यूज़ियम आइलैंड कहा जाता है। आइलैंड है। हमारी दोनों संभावित मंजिलें इसी आइलैंड पर है नागराज, बर्लिनर डोम और Nikolai Kirche, Saint Nicholas Church, Berlin. Damn it. Jet को संभालो समारा, वरना ऑर्डर स्क्रॉल तो छोड़ो, हमारे शरीर के अवशेष भी किसी को नहीं मिलेंगे। ओह शट अप टैबोर। एक क्षतिग्रस्त हो चुके विंग वाले जेट को संभालना उतना ही असंभव है जितना कि एक परफेक्ट पक्षी का उड़ान भर पाना। अब अगर हमें बचना है तो हमें इस जेट से होना ही होगा। इजेक्ट। बर्लिनर डोम। कमांडर, हमारा रडार इलेक्ट्रॉनिक एक्सप्लोसिव डिवाइस के सिग्नल कैच कर रहा है, लेकिन दूर दूर तक मुझे कहीं कोई भी नज़र नहीं आ रहा सिवाय उस टिड्डी दल के। लेकिन इस मौसम में तो टिड्डी दल नज़र आ ही नहीं सकता। ओ गॉड, यह टिड्डियाँ नहीं, टिड्डियों के रूप में नैनो इलेक्ट्रिकल एक्सप्लोसिव्स हैं। फश फड़ा फश फश, फश। गैस का असर इन पर एक घंटे तक रहेगा। इस एक घंटे में हमें स्क्रॉल को खोज कर यहाँ से निकलना है, लेकिन तुम्हारे इस आइडिया से ये मिशन बिना रोमांच के ही पूरा हो जाएगा। जिंक को ऐसे बोरिंग मिशन पसंद नहीं, तो इस मिशन को थोड़ा रोमांचक बना देते हैं। नागराज, असंभव, यह इतनी ऊंचाई से गिरने के बाद भी बच गया कैसे? तुम ही तो इस मिशन में रो तुम ही तो इस मिशन में रोमांच चाहते थे। क्यों और कैसे को छोड़ो, मिशन में आए रोमांच का मजा लो। पिछली बार जो कसर बाकी रह गई थी वो अब पूरी होगी। ताक! और यह हुई कसर पूरी। उफ, ये क्या? तुम हमारा समय व्यर्थ कर रहे हो नागराज, और समय हमारे पास बिल्कुल नहीं है। तुम हमारा और समय व्यर्थ ना करो, इस बात को सुनिश्चित करेगा ये वूडू तंत्र। हाथ पैर सब जड़ हो गए हैं, मेरे सब सैनिक भी मदद के लिए बाहर नहीं आ पा रहे। बस इस पुतले की गर्दन को एक झटका और नागराज नाम की मुसीबत हमेशा के लिए खत्म। नागराज नाम की मुसीबत हमेशा के लिए खत्म होगी, लेकिन सिर्फ़ हंटर के हाथों। President house, Berlin. हालात बस से बदतर हो रहे हैं mister president. Order of Babel नामक आतंकवादी ग्रुप ने बर्लिन के दो चर्चेस पर एक साथ हमला किया है। नियो नाजी नाम की मुसीबत धीरे धीरे अपना सिर उठा रही है। इतना ही नहीं, विश्व के सभी मोस्ट वांटेड आतंकवादियों की गतिविधियाँ भी बर्लिन में दर्ज की गई हैं। हालात से निपटने के लिए हमें और सेना की आवश्यकता है।
जितनी सेना की आवश्यकता है बुला लो जनरल। पूरे जर्मनी में साइन डाई घोषित कर दो। सारी अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें रद्द करवाने के साथ सारे यातायात के माध्यमों को बंद करवा दो। अगले एक घंटे में यहाँ इमरजेंसी मीटिंग रखी गई है, जिसमें कैबिनेट, अपोजिशन के साथ हमें यूएनओ के सवालों का भी सामना करना पड़ेगा। जो भी कड़े से कड़ा कदम उठाना उठाओ। मुझे बर्लिन में हालात सामान्य चाहिए किसी भी हालत में। लेकिन इस तरह से तो जनता में असंतोष फैल जाएगा। सर, गृह युद्ध तक की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। गृह युद्ध की स्थिति उत्पन्न ना हो, इसलिए यह कदम उठाना आवश्यक है जनरल वोल्स्की। और एक बात जीआईडब्ल्यू से सारे अधिकार वापस लेकर जीआईडब्ल्यू हेड माइकल कॉन्टेस्टीन और एडा ब्राउन को हिरासत में लिया जाए। बर्लिनर डोम कोड़ा पर हमला करके इससे सिद्ध कर दिया है कि हंटर को मेरा किलिंग कॉन्ट्रैक्ट देने वाला ऑर्डर ऑफ़ बेबल ग्रुप तो नहीं है। ऑर्डर ऑफ़ बेबल के अलावा भी कोई है पर्दे के पीछे जो नहीं चाहता कि मैं यहाँ मैं यहाँ या यह कहीं इस दुनिया में रहूँ। मेरा सदियों का इंतज़ार खत्म हुआ। तू ही है मेरे स्वर्ग जाने की कुंजी। हंटर, या यमदूत यहाँ कहाँ से आदम का? जैसे भी आया काम हमारा ही कर रहा है। अब यह नागराज को साफ़ करेगा और हम ऑर्डर स्क्रॉल लेकर यहाँ से छू हो जाएँगे। था हंटर पर पार करने की गुस्ताखी तूने खुद नहीं की लड़की, बल्कि यह काम तेरी मौत न तुझसे करवाया है। नागराज से पहले अब तू मरेगी और तू अपनी इस हरकत पर अफसोस भी नहीं कर पाएगी। था तू आज़ाद हो गया कैसे? तुम्हारी मेहरबानी से। दिव्यास्त्रों में किसी भी तंत्र बंधन को काटने की शक्ति होती है। तुम्हारे फरसे के मेरे शरीर से टकराते ही मैं कोड़ा के ब्यूटी तंत्र से आज़ाद हो गया। अच्छा है, तू आज़ाद हो गया। तुझे ऐसा स्थिति में मारकर मुझे मज़ा नहीं आता। अब तू आज़ाद होगा अपने इस जीवन से। अफसोस, ना ही मेरा इरादा जीवन से आज़ाद होने का है और ना ही तुम्हारा मनोरंजन करने का। बस, मेरे सब्र का बाँध टूटता जा रहा है नाग मानव, और इसी के साथ तू अपनी मौत और भी दर्दनाक बनाता जा रहा है। मैं नहीं जानता कि तुम मेरी जान के दुश्मन क्यों बने हुए हो, हंटर, लेकिन इतना तय है कि इस वक्त मेरे लिए तुमसे लड़ने से ज़्यादा महत्वपूर्ण ऑर्डर स्क्रॉल की तलाश करना है। ठन! ऑर्डर स्क्रॉल? यहाँ भी असफलता हाथ लगी। ऑर्डर स्क्रॉल यहाँ नहीं है। निराश होने की ज़रूरत नहीं है, अगर हमें ऑर्डर स्क्रॉल यहाँ नहीं मिला है तो इसका एक ही मतलब है कि ऑर्डर स्क्रॉल छिपाया गया है, निकोलाई किर्च में। नहीं है, ऑर्डर स्क्रॉल इसमें नहीं है। मतलब ऑर्डर स्क्रॉल बर्लिनर डोम में छिपाया गया है और शायद हमारी दूसरी टीम को अब तक मिल भी चुका होगा। हमें फ़ौरन वहाँ पहुँचना होगा। जर्मनी आर्मी स्थिति को जर्मनी आर्मी स्थिति को काबू करने और शांति कायम करने का हर संभव प्रयास कर रही है। स्थिति और ज़्यादा खराब ना हो और बर्लिन निवासियों की सुरक्षा के मद्देनजर बर्लिन में अनिश्चितकालीन कर्फ्यू घोषित किया गया है। हर नागरिक से हमारी ये अपील है कि स्थिति सामान्य होने तक संयम और शांति बनाए रखने में सेना का सहयोग करें। लेकिन बर्लिन में एक साथ अलग अलग चर्चिज पर हो रहे हमलों के बारे में आपका क्या कहना है?
सुना है हमले करने वाला है ऑर्डर ऑफ़ ग्रुप बबेल के, बेबल के तार जीआईडब्ल्यू से जुड़े हैं। नागराज को जीआईडब्ल्यू जर्मनी से जाने के लिए विवश क्यों करती है? नियो नाजीज के आतंक से जर्मनी के नागरिक पहले से ही आतंकित है। क्या जर्मनी फिर से तानाशाह राज्य कायम हो जाएगा? मैं फिर दोहराऊँगा कि जर्मन सेना स्थिति को काबू में लाने का हर संभव प्रयास कर रही है, लेकिन उसके लिए हमें बर्लिन वासियों के साथ आप लोगों का भी सहयोग चाहिए। रही बात जीआईडब्ल्यू और ऑर्डर ऑफ़ बेबल की तो दुश्मन चाहे घर का हो या बाहर का, जर्मनी में अराजकता अराजकता फैलाने वाले किसी भी शख्स को बख्शा नहीं जाएगा। डैम it bloody journalist तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं नागराज की जर्मनी सीरीज़ की कॉमिक NEW WORLD ORDER के तीसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।